माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों के पूजन का दिन। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर लें। अब आप हमें सुपर थैंक्स के जरिए सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं नौ दिन माँ दुर्गा का कौन-कौन से रूपों का पूजा किया जाता है। प्रतिपदा तिथि नवरात्रि के पहले दिन सुख समृद्धि का प्रतीक माँ शैलपुत्री की पूजा का विधान है। द्वितीय तिथि को नवरात्रि के दूसरे दिन माँ दुर्गा के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा होती है। तृतीया तिथि नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा अर्चना की जाती है। चौथी तिथि नवरात्रि के चौथे दिन माँ दुर्गा के चौथे स्वरूप कुष्मांडा माता की पूजा होती है। पंचमी तिथि नवरात्रि के पांचवा दिन पवित्रता और आध्यात्मिकता का दिन माना जाता है। इस दिन स्कंद माता की पूजा होती है। षष्ठी तिथि नवरात्रि के छठे दिन माता कात्यायनी की विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। सप्तमी तिथि नवरात्रि का सातवां दिन माँ कालरात्रि की पूजा उपासना की, के लिए समर्पित है। अष्टमी तिथि नवरात्रि के आठवें दिन माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप माँ महागौरी की पूजा उपासना की जाती है। नौमी तिथि नवरात्रि के नौवें दिन माँ दुर्गा के नौवें स्वरूप माँ सिद्धिदात्री को समर्पित माना जाता है। तो ये नौ दिन नौ देवी स्वरूप की पूजा की जाती है। तो कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.